प्यारे बच्चों, आप सभी का स्वागत है आपके प्यारे से यूट्यूब चैनल Param Himalaya में। तो प्यारे बच्चों, क्लास ट्वेल्थ फिजिक्स का चैप्टर नंबर आपका थर्टीन है nuclei. तो देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर बेटा क्या करना है, हमको Q वैल्यू फाइंड करना है ऑफ न्यूक्लियर रिएक्शन। तो कोई आपका एटम ए और बी दोनों आपस में कंबाइन हुए और बेटा हमको उसने आपका प्रोडक्ट दिया है सी और डी। तो बेटा इस केस में हम क्यू बेटा कैसे फाइंड करेंगे, जो आपका आपका रिएक्टेंट है, है ना, उनका बेटा मास और बेटा माइनस जो आपका क्या है प्रोडक्ट है उसके मास में क्या कर देंगे, उसको माइनस कर देंगे। और बेटा हमारा फॉर्मूला क्या होता है, E equal to M C square. बेटा क्या होता है, E equal to M C square. तो यहाँ से बेटा जाके इसको हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। तो प्यारे बच्चों, हमको यहाँ दो रिएक्शन हमको यहाँ पर गिवन आपकी है, इन दोनों रिएक्शन की हमको उसको Q वैल्यू हमको फाइंड करनी है। तो प्यारे बच्चों चलो हम इसे स्टार्ट करते हैं। तो प्यारे बच्चों आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। तो प्यारे बच्चों देखो यहाँ पर आपकी दो इक्वेशन आपको गिवन है, ये आपकी फर्स्ट इक्वेशन है, आपकी सेकंड इक्वेशन गिवन है। तो देखिए यहाँ पर हमको क्या क्या गिवन है, ये आपका क्वेश्चन है। देखिए इसमें मास ऑफ हाइड्रोजन हमको गिवन है, आपका जो इसका जो आपका आइसोटोप होता है उसकी वैल्यू गिवन है, आपका कार्बन और आपका नियॉन है ना बेटा, उसका हमको यहाँ पर उसका मास हमको गिवन है। तो प्यारे बच्चों देखो यहाँ पर ये आपकी इक्वेशन है, ठीक है। तो इक्वेशन में क्या देखिए आपके दो आपके एलिमेंट हैं, है ना, ये आपके रिएक्टेंट हैं, इसका बेटा प्रोडक्ट आपका बन रहा है इनका। तो बेटा मास कैसे निकालेंगे, देखिए जो आपका रिएक्टेंट है उनका मास है ना माइनस, और जो आपका क्या आपका प्रोडक्ट है, है ना, उसके मास में क्या कर देंगे माइनस कर देंगे, और साथ में नाइन थर्टी वन से बेटा मल्टीप्लाई कर देंगे। तो बेटा ये आपका देखिए दोनों सेम है, है ना, देखिए आपका सेम है, तो उसको डबल करके रख दिया हमने यहाँ पर आपका। तो उसके बाद देखिए हमको क्वेश्चन में मास ऑफ हमको वन एच वन हमको गिवन है, वन एच थ्री हमको गिवन है, और आपका एम एच टू बेटा हमको गिवन है। तो देखिए सारी वैल्यू बेटा यहाँ पर हम लोग पुट कर देंगे और साथ में nine thirty one point five से मल्टीप्लाई करेंगे। तो प्यारे देखो इसमें जो आपका आंसर आपका क्यू की वैल्यू निकल के आपकी आ रही है वो माइनस का four zero three mega electric volt आपका निकल के आ रही है। तो माइनस Q वैल्यू बेटा क्या इंडिकेट कर रहा है आपको ये कि रिएक्शन कैसी आपकी है, endothermic. बेटा कैसी आपकी है, endothermic, ठीक है। चलिए इट मीन्स हमको इसमें एनर्जी हमको देनी पड़ेगी इस रिएक्शन को कराने के लिए। अब देखिए नेक्स्ट आपकी बेटा कौन सी इक्वेशन है, आपके कार्बन है आपका, है ना, ये कार्बन है, ये बेटा नियॉन है ना, और बेटा आपका क्या बना है यहाँ पर हीलियम बना है। तो सेम लेवल बेटा जो आपका रिएक्टेंट है उसके मास, दोनों के बेटा मास माइनस जो बेटा आपका प्रोडक्ट है उसके मास को क्या कर देंगे बेटा आपस में माइनस कर देंगे, और बेटा आपका नाइन थर्टी वन से बेटा क्या कर देंगे इसको मतलब मल्टीप्लाई कर देंगे। देखिए दोनों आपका सेम है, ये दोनों आपका सेम है, है ना। तो बेटा हमको मास ऑफ नियॉन हमको गिवन है, ठीक है, और हमको यहाँ पर आपका हीलियम का बेटा मास गिवन है।
तो बेटा इनको दोनों की सर बेटा वैल्यू पुट करने के बाद देखिए यहाँ पर जो आपका आंसर आ रहा है मल्टीप्लिकेशन है ना बेटा, कितना आपका आ रहा है Q equal to four point six one eight mega electric volt. It means बेटा यहाँ पर बेटा कैसी बेटा वैल्यू निकल के बेटा आपकी आ रही है, क्यू आपकी पॉजिटिव आ रही है, मतलब आपकी यहाँ पर हम एनर्जी आपकी रिलीज होगी। तो प्यारा जो सिंपल सा क्वेश्चन था, आपको, अ, आपका जो रिएक्टेंट है उसका मास और आपके प्रोडक्ट मास है उसको आपस में माइनस कर देना है और बेटा 931 से मल्टीप्लाई आपको कर देना है। तो प्यारे बच्चों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि क्लास ट्वेल्थ के सभी चैप्टर्स के एनसीईआरटी के सॉल्यूशंस मैं लगातार अपने यूट्यूब चैनल पर भी अपलोड कर रहा हूँ और साथ में हमारी website W W W dot Paramhimalaya dot com पर अवेलेबल है, वहाँ से भी जाके प्यारे बच्चों को आप लोग नोट डाउन कर सकते हैं। तो प्यारे बच्चों खुश रहिए, मस्त रहिए, फिजिक्स को एंजॉय कीजिए। Thank you for watching.